अगर हम इस देश से निकाले गए तो क्या कोई दूसरा हिंदू देश है जहां अम जाके रह सकेंगे तुम यहां एक हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हूं जहां सिर्फ हिंदू रह सकें हो जब एक मुसल्मान खुद को फॉक्र से मुसल्मान बोल सकता है तो पेरे एक हिंदू खुद को हिंदू बोलता है घर से तब सालिक तुम सब के बदन में आख क्यों लग जाती है ये तेकुलिजम का जंडा लेकर खड़े हो जाती हो तुम घरों में एद और दिवाली एक साथ मनाई है अब जब से तुम दोनों कालेज गए हो एक दूसर से मिलती ही नहीं